नमस्कार साथियों। साथियों, आज हम चर्चा करेंगे एक European species daisy flower plant के पौधों के रिपोर्टिंग के बारे में। हम नर्सरी से 15 दिन पहले 26 जनवरी को हमने इसके 16 पौधे डेजी के जो पॉलीथीन में थे वो लेके आए थे और गणतंत्र दिवस में हमने इनको हरा रंग, जो, जो हमारा झंडे का हरा रंग होता है ना, झंडा बनाने के लिए, हरा रंग बनाने के लिए जो सामने देख रहे हैं, हम इसके सोलह पौधे लेके आते और हमारे पास गमले खाली नहीं थे, तो अब तक हम 10-15 दिन हो गए रिपोर्ट नहीं कर पाए थे। तो आज हम इनकी रिपोर्टिंग करेंगे। आज हमारे कुछ गमले गुलदावदी के खाली हो गए हैं और उन गमलों में हम डेजी की रिपोर्टिंग करेंगे। दो गमले हमने मदर प्लांट के रूप में गुलदावदी के बचा के रख लिए हैं, क्योंकि हम उनको गुलदावदी को नर्सरी से नहीं लाते, बल्कि हर बार उसी में पुराने गमलों में उसकी कटिंग हम लगा लेते हैं पुराने पौधों की। तो वो हमने बचा के रख लिए मदर प्लांट के, अगले अगले साल के रख लिए हैं, जिनकी कटिंग लगा के अलग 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 रंग के हमने खाली गमलों गमलों में करेंगे उनकी कटिंग। और डेजी की रिपोर्टिंग आज करेंगे। डेजी का बोटेनिकल नाम जो है वो है बेलिस पेरेनिस। इसे कॉमन डेजी, लॉन डेजी या इंग्लिश डेजी के नाम से भी पुकारा जाता है। तो ये देख रहे हैं ना हमारे ये जो गमले खाली हुए गुलदावदी के, उनमें आज हम इनकी जो हमारे सोलह पौधे डेजी के हैं उनकी रिपोर्टिंग हम कर रहे हैं। डेजी एक पेरेनियल हर्बेसियस प्लांट है और लगभग सात आठ इंच बढ़ जाता है एक पॉट में। इसमें राइजोम्स होते हैं और ये गोल चम्मच की तरह इसकी पत्तियां फैलती हैं। बसंत में खूब फूल आते हैं और वो सितंबर अक्टूबर तक खिलते रहते हैं। इसके फूल सूरज की तरफ को घूमते रहते हैं। ये ये सूरजमुखी परिवार से माना जाता है और फुल सन से पार्शियल शेड में भी हो जाता है और बहुत ज़्यादा देखभाल की इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती। बस इसे वेल ड्रेन सॉइल में लगा दीजिए और चाहे वो सैंडी हो या लोम हो या क्ले सॉइल हो, बस वेल ड्रेन होनी चाहिए। इसका जो प्रसार है, प्रोपेगेशन, बीज और डिवीजन से दोनों से हो जाता है। तो लेकिन डिवीजन से जब इसमें फूल खिल जाने खिलने लगे तब करना चाहिए। तो हम इसकी केवल रिपोर्टिंग करेंगे, डिवीजन नहीं करेंगे। और बाकी बीज से भी हो जाता है। बीज इसका जब सर्द पाले की संभावना खत्म हो जाए ना तो तब लगा लेना चाहिए। ग्राउंड कवर पौधा है, कुछ इसमें बहुत सारी प्रजातियां हैं, इसमें डबल फूल वाली varieties भी हैं, लाल, पिंक, सफ़ेद रंग के फूल आते हैं। और नीदरलैंड का तो डेजी नेशनल फ्लावर माना जाता है। डेजी की मधुर सादगी और वास्तविक सुंदरता और फूल की मासूमियत और पवित्रता इसकी जो पवित्रता, मासूमियत, इसकी मधुर सादगी, सुंदरता अंतरराष्ट्रीय प्रतीक बना दिया है इसको। इसका ताज़ा कुरकुरा स्वरूप नई शुरुआत का प्रतीक बन गया है और चमकीले उत्साहवर्धक रंग जंगल की आग की तरह खुशियाँ फैलाने के लिए जाने जाते हैं। डेजी को मासूमियत, सादगी, बच्चों जैसी खुशी और चंचलता, शुभकामनाओं, नई शुरुआत, वफादार प्यार और पवित्रता का साथ जोड़ा जाता है। डेजी daisy flower व्यक्तित्व, daisy flower जो है ना, वो किसी व्यक्ति का जो अप्रैल में जिसका जन्म हुआ हो तो अप्रैल के जन्म वालों का ये फूल है। और जब सूरज डूबता है, तापमान गिरता है, डेजी सो जा सो जाता है। प्रतिदिन इसे छः घंटे धूप चाहिए। एस्टेसी परिवार का पौधा है और डेजी की बहुत सारी प्रजातियाँ जैसे मैंने बताया। डेज is का मतलब ही है दिन की आंख। और ये जो है जंगल में जब ये तो डायनासोर होते थे, उस समय का पौधा बताया जाता, बहुत पुराना पौधा है। डेजी के फूल में वास्तव में दो फूल होते हैं, कुछ बाहरी पंखड़ी और कुछ छोटी पंखड़ी होती हैं, वो अंदर की होती हैं जो आंख बनाती है। और इसकी पत्तियां विटामिन सी से भरपूर होती हैं। इसकी पत्तियां अपच, खांसी, रक्त स्राव, पीठ दर्द की दवाओं में इस्तेमाल इसकी पत्तियों का किया जाता है। और मधुमक्खियों को इसका पौधा, इसका फूल बहुत पसंद है। और जैसे मैंने बताया कि सभी प्रकार की मिट्टियों में हो जाती है, फूल सनी से पसंद है, छः से आठ घंटे धूप चाहिए। तो ये देखिए हमने कुछ प्लास्टिक पोट में, कुछ जो हमारे टेराकोटे मिट्टी वाले पोट है उसमें इनकी पोटिंग और पोटिंग सॉइल में तीन चीज़ें मुख्य रूप से रखना रखा है वेल ड्रेन बनाने के लिए, सैंड, गार्डन सॉइल और वर्मी कंपोस्ट, और इन तीनों को मिला के गार्डन इसके वो तैयार होगी। वेल ड्रेन हमें गमला लेना जिसमें होल हो नीचे, होल पे कुछ पत्थर रख लीजिए और पॉलीथीन से निकाल के बिना रूट को इसके डिस्टर्ब किए एक्स्ट्रा मिट्टी साइड से इसमें भर देते हैं। तो ये पौधा आसानी से, मैंने बताया ना, बहुत ज़्यादा देखभाल की इसमें ज़रूरत नहीं है, ये आसानी से हो जाता है और लो मेंटेनेंस का पौधा है और इजी टू ग्रो है। बस इसको हमने अपने गमलों में रिपोर्ट कर दिया है और थोड़ा सा पानी दे देंगे। तो इसको छः से आठ घंटे धूप चाहिए तो sunlight वाले एरिया में रख दीजिए, वैसे पार्सल शेड में भी चल जाता है, पानी दे देंगे तो ये पौधा हमारा खूब फूल देगा। तो साथियों, कैसा लगा वीडियो आज का? अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you, नमस्कार, फिर मिलते हैं एक ऐसे ही वीडियो में।